दोस्तों, बिहार विधानसभा सचिवालय में जो है चार प्रकार के अलग अलग पदों पर भर्ती निकाली गई है। मैंने सुबह में जो है आप लोग को अपडेट दिया था कि इसका फुल नोटिफिकेशन जल्द ही आएगा, तो हम एक सेपरेट वीडियो लेकर आएंगे पूरी जानकारी के साथ, जिसमें हमको पद की संख्या, selection process, age limit, qualification. दो ऐसे पद है जिसमें आपको जो है ना एग्जाम नहीं होने वाला है, सीधा आपको इंटरव्यू देना है और आपकी परमानेंट जॉब लग जाएगी बिहार सरकार में, बिहार विधानसभा सचिवालय में, जो कि जबरदस्त पद है। देखिए, Security Guard की वैकेंसी है, इसके बाद से Data Entry Operator की वैकेंसी है, इसके बाद से आपका ड्राइवर के पद है और इसके बाद से Office Attendant जिसको हम Parichari बोल रहे हैं। तो इन चारों पदों के बारे में हम समझेंगे, डिटेल में समझेंगे। वीडियो लंबा होगा लेकिन मैं आपको जो है पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ इस भर्ती के रिगार्डिंग। अगर आप चारों पद पे एलिजिबल हैं तो चारों पद का अलग अलग फॉर्म भरना होगा, चारों के लिए अलग अलग एग्जाम देना होगा। लास्ट में आप निर्णय कीजिएगा कि हमको कहाँ ज्वाइनिंग करना है। चारों के लिए चार बार Application Fee देना होगा आपको। तो ये भर्ती है और यहाँ पे हम सभी चीज़ों को समझेंगे। आप वीडियो को लास्ट तक देखिए और प्लीज़ इस भाई के लिए एक लाइक कर दीजिए ताकि आपको जो है फ्यूचर में हमेशा जो है अपडेट मिलता रहे इस चैनल के माध्यम से। देखिए, आप लोग एक लाइक करते हैं ना, हमारे लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेशन होता है, तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए आप सभी लोग। और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको हमेशा जो है इसी तरह की भर्ती के बारे में जानकारी मिलते रहेगी। तो चलिए समझते हैं, देरी नहीं करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कार्यालय Parichari भर्ती के बारे में। विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार तेईस है और ये भर्ती जो है बिहार विधानसभा में परमानेंट गवर्नमेंट जॉब होने वाला है, इतना आप समझ लिए। आवेदन जो है एक जनवरी से शुरू होगा, इक्कीस जनवरी तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। सेपरेट वीडियो हम आपको लेकर आएंगे इस भर्ती के बारे में कि कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। एक जनवरी को, फर्स्ट जनवरी से जो है आपका फॉर्म स्टार्ट होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं पैसा की, कितना रुपया आपको इस जॉब में मिलेगा। तो देखिए, इसका वेतन स्तर जो है लेवल वन है, अठारह हज़ार बेसिक पे Salary है, छप्पन हज़ार नौ सौ प्लस नियमानुसार जो अन्य भत्ते होते हैं डी ए पी ए अलाउंसेस जो होता है वो आपको मिलेगा। स्टार्टिंग Salary फ्रेंड्स आपका यहाँ पे जो है ना अठारह हज़ार का सीधा फिफ्टी परसेंट कर दीजिए नौ हज़ार। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें जोड़ती है। तो मोटा मोटी आप मान के चलिए यहाँ पे जो है सत्ताईस से अट्ठाईस हज़ार प्लस आपकी Salary यहाँ पे स्टार्टिंग में रहती है। तो ये आपकी जो है Salary यहाँ पे बनती है। तो सत्ताईस से अट्ठाईस हज़ार Salary जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छी भर्ती है और दसवीं पास के लिए भर्ती। तो आप Salary समझ गए। इंपॉर्टेंट डेट मैंने आपको स्टार्टिंग में बता ही दिया। यहां समझिए, कार्यालय Parichari के पद के लिए आयोजित होने वाली परीक्षा साक्षात्कार के कार्यक्रम के संबंध में सूचना प्रकाशन बिहार विधानसभा की वेबसाइट पर किया जाएगा। देखिए, इससे पहले वैकेंसी आई थी Security Guard का, सिलेक्शन उसका हो गया, तो ये भी समझ लीजिए छः मंथ के अंदर आपका भी सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगा, इतना आप मान के चलिए। पदों की संख्या की बात करें तो चौवन पद यहाँ पे रखे गए हैं। बैकलॉग में पंद्रह वैकेंसी है और इसी चौवन में से आपको जो है निकाल के यहाँ पे बारह पद पैंतीस परसेंट महिलाओं के लिए रिजर्वेशन कर दिया गया है। इसी में से यानी टोटल पदों की संख्या जो है पंद्रह है बैकलॉग सहित, और बैकलॉग पदों की संख्या यहाँ पे पंद्रह है, यानी टोटल यहाँ पे चौवन पदों पर भर्ती यहाँ पे निकाली गई है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें शैक्षणिक योग्यता यही बोला गया कि आप सिर्फ मैट्रिक पास हैं केंद्र सरकार या राज्य सरकार के किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से, तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। यहाँ पे समझते हैं कि अगर आप बिहार के निवासी हैं तो आप फॉर्म भरिएगा तो आपको जो है अगर रिजर्वेशन लेना चाहते हैं तो जनरल कैटेगरी को छोड़ के बाकी सबको जो है जाति निवास देना होगा। जनरल से है तो इसमें आपको निवास भी लग सकता है। तो आप ये सब डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रखेंगे और लेटेस्ट होना चाहिए, हाल ही का होना चाहिए। अंचल अधिकारी जो होता है ना उसके कार्यालय से निर्गत होगा, चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। अगर कोई अविवाहित या विवाहित महिला है वो आवेदन करना चाहती है तो अपना जाति प्रमाण पत्र पिता के स्थायी पता से निर्गत वो करवा लेंगी, तो यहाँ पे लगने वाला है फॉर्म भरते समय। अगर कोई ओबीसी कैंडिडेट है, अब देखिए बिहार में होता क्या है ना, दो भागों में बढ़ जाता है ओबीसी, एक हो जाता है ईबीसी और एक हो जाता है बीसी। तो इन दोनों का जो है ना नॉन क्रीमिलियर बनता है, तो ये आप जरूर बनवा लेंगे ओबीसी नॉन क्रीमिलियर, क्योंकि यहाँ पे ये नॉन क्रीमिलियर आपको लगने वाला है। अंचल अधिकारी द्वारा निर्गत जो जाति प्रमाण पत्र होता है, स्थायी निवास प्रमाण पत्र होता है, वो आपको लगने वाला। बाकी अदर स्टेट से कोई फॉर्म भर रहा है तो उनको जाति निवास देने की आवश्यकता नहीं है, अदर स्टेट वाले भी फॉर्म भर सकते हैं। अगर अदर स्टेट वाला फॉर्म भरता है तो उनको फाइट यहाँ पे जो है ना अनारक्षित वाला में करना होगा, जो कि यहाँ पे बिल्कुल जो है जीरो कर दिया गया है। तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, अदर स्टेट वालों की यहाँ पे कुछ भी नहीं चलने वाला, क्योंकि यहाँ पे अनरिजर्व जो है जीरो जीरो भर्ती यहाँ पे कर दिया गया है। तो इस चीज़ को विशेष ध्यान देना है। पदों की संख्या, इसके अलावा अगर जनरल कैटेगरी से कोई आता है इसमें फॉर्म भरता है तो उनके लिए भी यहाँ पे यहाँ पे जीरो भर्ती है। ई डब्ल्यू एस के लिए सिर्फ दो पदों की यहाँ पे संख्या की गई है। तो इस चीज़ को विशेष ध्यान देना है। आपकी कैटेगरी में जो आप जॉब ही नहीं है तो फिर आपको फॉर्म भरने से कोई फायदा नहीं होगा, एग्जाम देने से भी कोई फायदा नहीं होगा। बात करते हैं यहाँ पे कार्यालय Parichari के जो न्यूनतम उम्र सीमा है अट्ठारह यहाँ रखा गया है, और यहाँ पे सैंतीस वर्ष जनरल पुरुष के लिए और सामान्य महिला के लिए यहाँ पे, और पिछड़ा वर्ग अंतर्गत पिछड़ा वर्ग पुरुष महिला के लिए चालीस वर्ष उम्र सीमा रखा गया। एस सी एस टी के लिए महिला पुरुष दोनों के लिए बयालीस वर्ष उम्र सीमा यहाँ पे रखा गया है। तो आप यहाँ पे देख लेंगे और उस हिसाब से आवेदन करेंगे। तो ये आपका उम्र सीमा रखा गया है। देखिए अभी हम बारी बारी से सबको डिस्कस करेंगे, हम Security Guard के ऊपर भी आएंगे, Data Entry Operator के लिए ऊपर आएंगे, Driver के लिए भी हम आएंगे, एक एक चीज़ों को समझेंगे। अब यहाँ पे समझते हैं यहाँ पे जो आपका Selection Process है वो क्या होने वाला है। Parichari के लिए स्पेशल हम बात कर रहे हैं। बोला गया कार्यालय Parichari के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती होती है, अभ्यर्थियों को साक्षात्कार लिया जाएगा। मतलब आपका यहाँ पे इंटरव्यू होने वाला है, इंटरव्यू के बेसिस पे ही सिलेक्शन होगा, जिसका सौ अंकों का इंटरव्यू यहाँ पे होने वाला है। साक्षात्कार में प्राप्त अंकों के आधार पर मेधा सूची तैयार किया जाएगा, तो आपको इंटरव्यू के बेसिस पे ही होने वाला। अभी बिहार विधान परिषद में वैकेंसी निकाली गई थी। बिहार विधानसभा अलग होता है और बिहार विधान परिषद अलग होता है। तो बिहार विधान परिषद में भर्ती जो निकाली गई थी उसका अभी इंटरव्यू चल रहा है, जो Parichari की भर्ती निकाली गई थी। एक चीज और यहाँ ध्यान देना है, अगर चालीस हजार से अधिक लोग आवेदन करते हैं तो उसके लिए आपको ओएमआर जो है यहाँ पे रिटर्न एग्जाम भी हो सकता है, तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ये चीज़ यहाँ पे बताई गई है। फॉर्म फी यहाँ पे देखेंगे तो Parichari के लिए अलग है, जनरल के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी के लिए, बीसी के लिए, इन सबके पुरुष अभ्यर्थी के लिए चार सौ रुपया है। अदर स्टेट वालों को भी चार सौ है। अब यहाँ पे देखेंगे तो एस सी एस टी के लिए चाल, यहाँ पे सॉरी एस सी एस टी के लिए यहाँ पे सौ रुपया Application Fee है और बिहार की कोई महिला निवासी उनको सौ रुपया Application Fee यहाँ पे देना होगा। ये आपका जो है इंपॉर्टेंट डेट है और ऑनलाइन अप्लाई आपको करना होगा। तो हमने बात किया Parichari वाली पद के ऊपर। अब हम बात करते हैं Data Entry Operator की भर्ती के लिए। Data Entry Operator में देखेंगे तो विज्ञापन संख्या जीरो तीन स्लैश दो हज़ार तेईस, इसमें आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे। इसका भी सेम आवेदन की तिथि वही रहने वाला है। आप नीचे आएंगे तो पदों की संख्या देखेंगे तो इसमें जनरल के लिए आपका ग्यारह पद है और महिलाओं के लिए यहाँ पे अलग से रिजर्वेशन है, चालीस पदों भर्ती है, इसी में से तेरह पद जो है महिलाओं के लिए रिजर्वेशन है। तो इसमें सभी वर्ग में जो है भर्ती यहाँ पे निकाली गई है, आप यहाँ देख सकते हैं। इसके बाद से दिव्यांग के लिए भी यहाँ पे अलग से रिजर्वेशन जो है दिया गया है, तो आप यहाँ देख सकते हैं। इसमें देखिए योग्यता जो बोली गई है, आप इंटरमीडिएट पास किए हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं, साथ ही साथ आपको जो है टाइपिंग आनी चाहिए। तो आठ हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा की गति से आपको जो है कंप्यूटर पे टाइपिंग आना चाहिए। अब यहाँ पे वांछित योग्यता, तो देखिए Data Entry Operator की पद है तो इसमें आपको कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। तो कंप्यूटर में बोला गया है कि डीसीए अगर आपने किया हुआ है तो फॉर्म भर सकते हैं, डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन, या कंप्यूटर दक्षता भी अगर किए हुए हैं तो इसमें आपका जो ट्रिपल सी होता है वो भी आ जाएगा, जो थ्री मंथ का कोर्स होता है। या अगर आपने जो है के वाई पी किया हुआ है थ्री मंथ वाला तो वो भी यहाँ पे चल जाएगा। इसके अलावा अगर आपने जो है ओ लेवल सर्टिफिकेट हासिल किया हुआ है डी ओ ई सी सी से तो भी वो चल जाएगा। तो आपके पास कंप्यूटर का जो सर्टिफिकेट कोई ना कोई होना चाहिए, ये वांछित योग्यता में आपको बोला गया है, तो इसे आप जरूर जो है बनवा लीजिएगा अगर आपके पास नहीं है तो। इसके बाद से आरक्षण उन्हीं को मिलेगा जो बिहार के निवासी हैं, तो जाति और निवास और आय बनवा लीजिएगा। अगर हम बात करते हैं जाति की, तो विवाहित महिला को यहाँ पे और जो अविवाहित महिला उनको पिता के स्थायी पता से निर्गत होना चाहिए। और अगर आप क्रीमी लेयर से आते हैं, ओबीसी कैटेगरी से आते हैं, तो आप जो है अपना नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट यहाँ पे बनवा लेंगे। अब बात आती है इसमें उम्र सीमा की, तो इसका भी उम्र सीमा सेम वही रहेगा, मिनिमम अठारह वर्ष, एक अगस्त दो हज़ार तेईस को इसमें काउंट करा जाएगा। ये इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखिएगा, किसी किसी पद में ना एक एक दो हज़ार चौबीस बोला गया है उम्र सीमा का काउंट, इसमें एक आठ दो हज़ार तेईस बोला गया है, तो इस चीज़ को ध्यान देना है। यहाँ सैंतीस वर्ष जो है जनरल कैटेगरी के लिए, अदर स्टेट वाले भी सैंतीस पे ही आएंगे उम्र सीमा मैक्सिमम में। और अनारक्षित महिला के लिए पिछड़ा वर्ग यानी ईबीसी और बीसी, पुरुष महिला के लिए चालीस वर्ष और एससी एसटी के लिए बयालीस वर्ष की उम्र सीमा यहाँ पे मैक्सिमम रखी गई है। यहाँ पे बात करते हैं Selection Process का, तो इसका जो Exam Pattern है वो दो चरणों में आपकी जांच परीक्षा ली जाएगी, यानी आपका दो जो है आपका एग्जाम होने वाला है। इसमें आपका पहला एग्जाम होगा आपका रिटन एग्जाम, उसके बाद आपका जो है टाइपिंग होने वाला है। तो पहला एग्जाम ओएमआर पुस्तक पे होगा, यानी आपका ऑफलाइन एग्जाम होने वाला है। हिंदी अंग्रेजी, इसके बाद से आपकी जो है टंकण, यानी हिंदी अंग्रेजी दोनों की आपकी टाइपिंग दोनों होगी, किसी एक की नहीं, दोनों टाइपिंग आपको यहाँ पे देना होगा। यहाँ पे देखेंगे तो ओएमआर पुस्तिका आधारित वस्तुनिष्ठ बहुविकल्प प्रारंभिक परीक्षा ली जाएगी, जिसमें सफल अभ्यर्थियों के हिंदी अंग्रेजी टंकण जो है देना होगा और एमएस ऑफिस word processing की भी परीक्षा आपको देनी होगी।
हिंदी की जो टाइपिंग बोली गई तीस शब्द प्रति मिनट एवं बोला गया है, अथवा नहीं बोला गया, एवं बोला गया है। अंग्रेजी टंकण जांच परीक्षा यानी हिंदी अंग्रेजी तीस शब्द आपको जो है टाइपिंग यहाँ पे आनी चाहिए तीस शब्द प्रति मिनट के हिसाब से, तो आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद से देखेंगे तो प्रारंभिक परीक्षा जो है वस्तुनिष्ठ प्रकार का होगा, दो घंटे का होगा, सौ प्रश्न होंगे और एक सही उत्तर के लिए आपको चार अंक मिलेंगे, यानी चार सौ आपका अंक रहेगा। एक गलत उत्तर के लिए आपको एक अंक काट लिए जाएंगे। इसके बाद से बोला गया कि हिंदी अंग्रेजी दोनों भाषा में रहेगा मीडियम ऑफ एग्जाम, और सामान्य अध्ययन से चालीस क्वेश्चन, सामान्य विज्ञान एवं गणित से तीस क्वेश्चन, और यहाँ पे मानसिक क्षमता जांच एवं तार्किक विचार के तीस क्वेश्चन यहाँ पे आपके रहने वाले हैं। तो ये आपका रहने वाला है आपका जो है प्रारंभिक परीक्षा। इसके बाद से यहाँ पे Syllabus दे दिया गया कि सामान्य अध्ययन में हम क्या क्या जो है पूछेंगे, कौन कौन सा विषय से क्वेश्चन रहेगा। फिर आपका जो है गणित से, सामान्य गणित से क्या रहेगा, और यहाँ पे मेंटल एबिलिटी लॉजिकल रीजनिंग से क्या रहेगा। तो बेसिक जो है आपका एग्जाम होता है बहुत ही ईजी होता है, आप इजीली निकाल पाएंगे। मेधा सूची समझना है आपको, हिंदी टंकण, एमएस ऑफिस वर्ड प्रोसेसिंग परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेधा सूची तैयार किया जाएगा। यानी क्या, जो आपका रिटन एग्जाम होगा ना फ्रेंड्स, वो सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। अगर आप उस मेरिट लिस्ट में आ जाएंगे तो आपका जो है हिंदी टाइपिंग होगा और ऑफिस एमएस ऑफिस का वर्ड प्रोसेसिंग का आपका परीक्षा होगा। तो इन दोनों को क्वालिफाई करेंगे, इसमें आपका अच्छा नंबर आएगा तो आपको जो यहाँ पे मेधा सूची में रखा जाएगा। तो ये आपका Selection Process रहने वाला है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें Application Fee छः सौ रुपया है जनरल ओबीसी यानी बीसी बीसी को और ईडब्ल्यूएस को, अदर स्टेट को भी छः सौ रुपया। और बिहार राज्य के जो महिला हैं, भले वो किसी कैटेगरी से आती हो, उनका Application Fee डेढ़ सौ रुपये और एस सी एस टी का भी Application Fee डेढ़ सौ रुपये Application Fee यहाँ पे रहने वाला है। तो आवेदन जो है एक तारीख से स्टार्ट होगा, इक्कीस जनवरी तक आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे, ऑनलाइन मोड में आपका फॉर्म भरे जाएंगे। तो हमने बात किया Data Entry Operator वाले पोस्ट पे क्या Selection Process है, Age Limit क्या है। इसका हम Salary के बारे में बता दें तो लेवल फोर की Salary आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि आपकी स्टार्टिंग Salary फ्रेंड्स तीस हज़ार प्लस यहाँ पे आपके रहेंगे। लेवल फोर की Salary देख रहे हैं ना, तो कितनी अच्छी Salary है आप यहाँ पे समझ सकते हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त भर्ती है, फॉर्म आप जरूर भरिएगा। अब हम बात करते हैं सुरक्षा प्रहरी यानी Security Guard की भर्ती के बारे में। तो इसका भी आवेदन का डेट सेम रहने वाला है, एक तारीख, और इसमें Salary आप देखेंगे तो लेवल थ्री का मिलने वाला है, पैसा सबसे बड़ा रुपया। तो इक्कीस हज़ार सात सौ लेकर उनसठ एक सौ Salary आपको मिलेगा। इसके अलावा डी ए पी ए सब अलाउंसेस आपको मिलता है। तो इसमें भी Salary आपको जो है अट्ठाईस से तीस हज़ार प्लस आपकी स्टार्टिंग Salary रहेगी, बाकी हर साल वृद्धि होता है। इसमें पदों की संख्या अस्सी है, जो कि हर कैटेगरी में आप देख सकते हैं। अदर स्टेट वाले हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। महिला के लिए भी यहाँ पे रिजर्वेशन है, जो कि यहाँ पे अट्ठाईस इसी भर्ती में से रिजर्व कर दिया गया कि हम अट्ठाईस लोगों को महिला में से जो है यहाँ पे सिलेक्शन करेंगे। इसमें इंटरमीडिएट पास है किसी भी बोर्ड के द्वारा तो फॉर्म भर सकते हैं। और अगर आप बिहार के स्थायी निवासी हैं तो आपको आरक्षण मिलेगा, बाकी अदर स्टेट वालों को यहाँ पे जो है आरक्षण यहाँ पे नहीं मिलने वाला है। अगर आप आरक्षण का लाभ लेना चाहते हैं तो जाति निवास आय, सॉरी आय तो नहीं, क्रीमी लेयर अगर ओबीसी है तो और ईडब्ल्यूएस है तो अपना ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट यहाँ पे लगाएंगे। अब बात आती है इसमें उम्र सीमा की, तो एक एक दो हज़ार चौबीस को देखिए यहाँ पे उम्र सीमा गणना किया जाएगा अट्ठारह वर्ष।
और जनरल के लिए यहाँ पे और महिला के लिए 25 वर्ष, अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष के लिए 27 वर्ष यानी ईबीसी के लिए 27 वर्ष, और यहाँ पे देखेंगे तो बीसी के लिए महिला के लिए यहाँ पे 28 वर्ष यहाँ पे रखा गया है। अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे आपका जो है पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग महिला के लिए 28 वर्ष, यहाँ देखेंगे तो पिछड़ा वर्ग पुरुष के लिए यहाँ पे जो है 27 वर्ष। तो यहाँ पे आपको इसी तरह से दिया गया है। एक बार हम समझाते हैं, यहाँ पे जनरल के लिए 25 वर्ष, यहाँ पे देखेंगे तो बीसी और ईबीसी के लिए पुरुष के लिए 27 वर्ष, पुरुष के लिए हो गया। यहाँ पे देखेंगे तो महिला के लिए बोल दिया गया, यानी बीसी ईबीसी महिला को ही है, एफ मैं लिख देता हूँ, तो आपका यहाँ पे 28 वर्ष, और यहाँ एससी और एसटी महिला एवं मतलब मेल और फीमेल, एम और एफ मैंने लिख दिया है, 30 वर्ष यहाँ पे उम्र सीमा रखा गया है। तो ये आपकी उम्र सीमा जो है Security Guard में रखी गई है, आप देख लेंगे इस हिसाब से। यहाँ पे ऊंचाई की बात करें तो फोर्स की भर्ती है तो डिफेंस लेवल की, तो यहाँ पे ऊंचाई आपके एक सौ सड़सठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर रखा गया है पुरुष के लिए, भले वो किसी कैटेगरी से आता हो। एस थ्री के लिए एक सौ चौवन दशमलव छः सेंटीमीटर आपकी हाइट है तो फॉर्म भर सकते हैं। तराई क्षेत्र से अगर कोई आता है तो 2.4 सेंटीमीटर का जो है उनको यहाँ पे छूट मिल जाएगा, यहाँ देख सकते हैं। पुरुष के लिए छाती यहाँ पे नापा जाता है, चेस्ट, जो कि छिहत्तर दशमलव पाँच से इक्यासी सेंटीमीटर आपका होना चाहिए। इसमें आपका सबसे पहले आपका जो है लिखित परीक्षा होगा, फिर आपका जो है शारीरिक परीक्षा होगा। तो ये आपका रहने वाला है, 2 घंटे की परीक्षा होगी, कुल 100 प्रश्न होंगे और यहाँ पे एक सही उत्तर के लिए एक अंक होगा इसमें। और यहाँ पे हिंदी अंग्रेजी दोनों मीडियम में आपका जो है एग्जाम होने वाला है। गणित प्रश्नों की 50 संख्या होगी और सामान्य अध्ययन से 50, यानी 100 अंकों के आपका जो यहाँ पे क्वेश्चन रहने वाला है। हिंदी अंग्रेजी दोनों माध्यम में आपका रहने वाला है। ओएमआर यानी ऑफलाइन आपका एग्जाम होने वाला है। यहाँ पे देखेंगे तो ये आपका Selection Process है। यहाँ पे आपका Syllabus भी दे दिया है, गणित से हम क्या आपको पूछेंगे, सामान्य अध्ययन से क्या पूछेंगे। अब बात आती है इसमें शारीरिक दक्षता क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे जो ना दक्षता जो है, शारीरिक दक्षता यानी पीटी पीएसटी 100 अंकों का होगा, दौड़ होगी सबसे पहले 100 अंकों का, जिसमें आप देखेंगे तो यहाँ पे पुरुषों के लिए बोला गया है एक मील की दौड़ 1.6 किलोमीटर यहाँ पे होता है, जो कि 6 मिनट में अधिकतम यहाँ पे समय मिलेगा। 5 मिनट में करेंगे 100 अंक मिल जाएगा, 5 मिनट से लेकर 5 मिनट 20 तक करेंगे तो 80 अंक मिलेंगे। तो यहाँ पे जो है दिया होगा कि कितने समय में आप दौड़ेंगे तो कितना अंक मिलेगा। 6 मिनट से ज़्यादा लगा देंगे तो आप जो है असफल घोषित यहाँ पे हो जाएंगे। महिलाओं के लिए 1 किलोमीटर की रनिंग करनी होती है, 5 मिनट में कंप्लीट करते हैं तो 100 अंक, 5 मिनट से लेकर 5 मिनट 20 सेकंड के बीच करते हैं तो 80 अंक, 5 मिनट 20 सेकंड से लेकर अधिक 5 मिनट 40 सेकंड तक करती है 60 अंक, और 40 अंक यहाँ पे जो है 5 मिनट 40 सेकंड से लेकर अधिक 6 मिनट तक करती है तो 40 अंक आपको मिलेंगे। अब इसमें जो Selection Process होगा ना फ्रेंड्स, जो लास्ट में आपका जो यहाँ पे दौड़ होता है ना रनिंग, उसके बेस पे सिलेक्शन होता है। रिटन एग्जाम आपको जो है क्वालिफाई करेंगे, उसके बाद से मेधा सूची बनेगा तो आपका जो है दौड़ होगा, और दौड़ में आप क्वालिफाई करेंगे तो आपका सिलेक्शन होगा। तो ऐसे होता है। परीक्षा शुल्क यहाँ पे 675 है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए, और एस सी एस टी और बिहार की महिला के लिए आपका Application Fee देखेंगे तो एक सौ अस्सी रुपया है। मेधा सूची देखिए, यहाँ पे बोला गया कि सुरक्षा प्रहरी के पदों पर नियुक्ति हेतु चयन के लिए मेधा सूची शारीरिक दक्षता परीक्षा में अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त कुल अंकों के आधार पर तैयार किया जाएगा। तो लास्ट में आपका मेधा सूची जो है आपका रिटन एग्जाम के बेस पे नहीं बल्कि दौड़ पे होगा, ठीक है ना। हाँ, रिटन एग्जाम पास करेंगे तभी तो आपका दौड़ होगा, तो वो भी मैंडेटरी है। तो ये आपका जो है हो गया सुरक्षा प्रहरी का। अब हम बात करते हैं ड्राइवर वाले पोस्ट पे, चालक वाले पद पे। तो चालक वाला पद का देखेंगे, विज्ञापन संख्या यही रहने वाला है जीरो चार स्लैश दो हज़ार तेईस और आपका जो है सेम इंपॉर्टेंट डेट वही है फॉर्म भरने का। यहाँ पे नौ पद है, तीन पद आपको जो है बैकलॉग पदों पर रखा गया है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो इसमें मैट्रिक पास बोला गया है और आपके वाहन चालक में एल एम बी या एच एम बी कोई लाइसेंस वैध होना चाहिए। इसमें जो Selection Process है फ्रेंड्स आपका जो है देख सकते हैं, जो आपको यहाँ पे दिया गया है मेधा सूची आपका जो है व्यवहारिक जांच परीक्षा लिया जाएगा, मतलब ड्राइविंग टेस्ट आपसे कराए जाएंगे और उसके बेस पे सिलेक्शन होगा। कोई रिटन एग्जाम यहाँ पे नहीं होगा। साक्षात्कार जिसको बोलते हैं, इंटरव्यू आप समझ लीजिए, जिसमें आपको वाहन चलाने की जांच और यातायात नियम, मोटर वाहन जो अधिनियम है उसके ज्ञान, ये सब आपके होने चाहिए। डीजल पेट्रोल का ज्ञान होना चाहिए, सीएनजी का ज्ञान होना चाहिए, चक्का बदलने, टायर में ठीक से हवा भरने की योग्यता होनी चाहिए, या-, यांत्रिक तथा चालक कौशल की प्रतियोगिता, साइकिल चलाने की क्षमता आपके पास होनी चाहिए। Application Fee की बात करें तो चार सौ रुपया जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को, एससी एसटी को सौ रुपया जो बिहार के निवासी हैं, और फीमेल के लिए अभी यहाँ पे सौ रुपया Application Fee है। बात करें इसमें उम्र सीमा की तो अट्ठारह मिनिमम एक अगस्त दो हज़ार तेईस को काउंट करे जाएंगे। सामान्य के लिए पुरुष सैंतीस वर्ष और सामान्य महिला पिछड़ा वर्ग और ईबीसी के लिए चालीस वर्ष, एससी एसटी महिला पुरुष के लिए बयालीस वर्ष की उम्र सीमा यहाँ पे रखी गई है। तो ये ड्राइवर के पद है, इसका भी आवेदन एक तारीख से ही शुरू होगा। अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स है, कमेंट है इस भर्ती को लेकर, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करिएगा। अगर आप चारों भर्ती के लिए एलिजिबल है तो चारों के लिए अलग अलग फॉर्म भरेंगे, आपको अलग अलग Application Fee भी जमा करना होगा और चार बार आपको एग्जाम भी देना होगा। तो ये आपके लिए रहने वाला है। आई होप आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं फ्रेंड्स किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।